हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STAND BPSC में। दोस्तों आज का सेशन भी बहुत मज़ेदार है। आज मैं लेकर आया हूँ, तो पिछले वीडियो में दो दिन पहले वाले वीडियो में हम लोग शुद्ध और अशुद्ध शब्द देखे थे, लेकिन देखिए शुद्ध और अशुद्ध शब्द से कम से कम चार पाँच प्रश्न बनेंगे तो इतने में तो काफ़ी है नहीं। कुछ और क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ जो इम्पोर्टेंट है, सिलेक्टेड है और निचोड़ है, प्रीवियस ईयर का भी कुछ है, उसे कर लीजिए आप लोग, बहुत ही मददगार होगा सभी पोस्टों के लिए। वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, आप सभी लोगों को मदद मिलेगा। चलिए आज का सेशन हम लोग शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इसलिए ताकि इस तरह के वीडियो आप तक आसानी तक पहुंच जाए। टेलीग्राम पर जरूर जुड़ेंगे, STAND BPSC YouTube, वहां पर थर्टी मिनट पहले वीडियो का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाता है। चलिए पहला क्वेश्चन है, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है कौन है? शुद्ध शब्द ऑप्शन है शारीरिक, शारीरिक सब है, सब में शारीरिक लिखा है, लेकिन आपको पकड़ना है कि शुद्ध शब्द है कौन इसमें। पकड़िए, बताइए क्या राइट आंसर होगा। जवाब दीजिए दोस्तों, क्या राइट आंसर होना चाहिए, सोचिए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा शारीरिक। देख लीजिए कैसे लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्न में से आपको इसमें भी शुद्ध शब्द, वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है वो आपको बताना है। ऑप्शन है अनादृत, अनदृत, अनादरित और अनादृत। बताइए इसमें से कौन शुद्ध शब्द है, सोचिए और दिमाग लगाइए, बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, क्या आंसर होना चाहिए। ऑप्शन आपके सामने है। राइट आंसर हो जाएगा अनादृत। अनादृत यानी बी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना, ए नंबर का, सॉरी, क्योंकि बी नंबर में आकार नहीं है, ए नंबर में आकार है, ऑप्शन में वही राइट आंसर है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, शुद्ध शब्द है बताइए। ऑप्शन है संभ्रांत, संभ्रांत और सब, सब में यही लिखा हुआ है, बताना है आपको शुद्ध शब्द कौन है इसमें। बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, सोचिए क्या राइट आंसर होना चाहिए। देखिए ऑप्शन के मुताबिक आपका राइट आंसर हो जाएगा संभ्रांत। संभ्रांत यानी देख लीजिए कौन हो जाएगा, बी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है इसमें भी, बताइए। जाज्वल, जाज्वल्यमान लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन सा राइट आंसर है, बताइए।
सोचिए क्या राइट आंसर होगा। जितना आप पकड़ेंगे उतना आपका क्लियर होगा इस तरह के क्वेश्चन में। क्या राइट आंसर हो जाएगा? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका जाज्वल्यमान हो जाएगा। पकड़ लिए? चलिए ए नंबर का राइट आंसर होगा ऑप्शन में। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, बताइए इसमें कौन शुद्ध शब्द है, पहचानिए लोग। आमरण बताना है आप में कौन सा इसमें सही लिखा हुआ है, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, कौन है आमरण सही लिखा हुआ। राइट आंसर हो जाएगा आमरण। आमरण कौन वाला, यानी ए नंबर का राइट आंसर। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसमें भी आपको शुद्ध शब्द बताना है। बताइए, अनुग्रहित लिखा हुआ है लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन सा अनुग्रहित जो है वो सही लिखा हुआ है। पकड़िए क्या राइट आंसर होगा, क्या राइट आंसर होगा, सोचिए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हो जाएगा अनुगृहित। क्या हो जाएगा? अनुगृहित, बी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द है, बताइए कौन शुद्ध शब्द है इसमें। निर्मोही कौन सा सही लिखा हुआ है, पकड़िए, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, सोचिए लोग क्या राइट आंसर होगा, बताइए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा आपका निर्मोही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें भी शुद्ध शब्द बताना है, बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, कौन सा सही लिखा हुआ है, पकड़िए, सोचिए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा आपका सृजन। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है, बताइए, पकड़िए लोग क्या राइट आंसर होना चाहिए, सोचिए। पौराणिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पौराणिक। देखिए बिहार सिविल कोर्ट का जो सिचुएशन है, एग्जाम की हम बात करें, नोटिफिकेशन पर बार बार हम लेकर आपको जाते हैं, वेबसाइट पर भी बहुत सारे वीडियो भी बनाते हैं। देखिए वीडियो बनाने का मेरा उद्देश्य ये नहीं है कि मतलब मैं अफवाह बातें आप लोगों को बता दूं। मेरा मतलब है कि जो भी बातें हैं आप तक क्लियर पहुंचे। एग्ज़ाम का कोई नोटिफिकेशन नहीं है। मैंने बोल रखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो मतलब देखिए पढ़ने का मन नहीं करता है।
पढ़ने का मन इसलिए नहीं करता है कि अभी फिक्स डेट आया नहीं है। जब फिक्स डेट आ जाएगा तो आपका अंदर एक इंटेंसिटी बढ़ेगा, डर पैदा होगा, डर पैदा होगा जिससे आप पढ़ेंगे। तो नोटिस नहीं निकल रहा है, जिसके वजह से बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं सोए हुए हैं, पढ़ नहीं पा रहे हैं। और वो स्टूडेंट जो लोग वास्तविक रूप से लगे हुए हैं अभी भी मेरे साथ, उनको तो सफलता मिलेगा ही, और जो नहीं लगे हैं उनको कोशिश करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी भी समय अभी कुछ नहीं बिगड़ा है आप लोगों के लिए। बनने पर सब कोई पूछता है, बिगड़ने पर कोई नहीं पूछता है। इन सब चीज़ों को विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। अगर आप दुनिया में कामयाब होते हैं तो आपको बहुत लोग मिलेंगे, बहुत यार दोस्त मिलेंगे पूछने वाले। लड़का हो, कोई ये नहीं पूछेगा कि तुम कितना सुंदर हो, कोई भी यही पूछेगा कितना कमाते हो दोस्त। तो करियर सेटल करना बहुत ज़रूरी है, लड़का हो चाहे लड़की। आज के ज़माने में लड़का लड़की में कोई फ़र्क नहीं है, इसलिए जितोर मेहनत कीजिए और पढ़ाई कीजिए जितना हो सके उतना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इसमें आपको शुद्ध शब्द बताना है, बताइए क्या राइट आंसर होगा, क्या राइट आंसर होगा शुद्ध शब्द बताइए, सोचिए लो क्या राइट आंसर होगा, बताइए दोस्तों क्या राइट आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय बताना है आपको कौन सा सही लिखा हुआ है। देख लीजिए क्या आंसर है, अंतर्राष्ट्रीय। राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी नंबर का, अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय बी नंबर के हिसाब में इसमें दिया है आंसर, लेकिन वास्तविक आंसर देखा जाए तो ये होगा। अंतर्राष्ट्रीय कैसे लिखा जाता है, अंतर अंतर्राष्ट्रीय लिखा जाता है, ए नंबर के हिसाब से होना चाहिए, लेकिन इसमें आंसर दिया है अंतर्राष्ट्रीय, उच्चारण के अकॉर्डिंग दिया है तो बी ही मानेंगे आप, अपने मन से नहीं बताना है क्योंकि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है तो जो कौन सा आंसर है वही लगाइएगा आप। चलिए अगला प्रश्न देखिए, आयोग का आंसर अलग होता है। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? तो राइट आंसर देख लीजिए, इसमें से क्या होगा, पकड़िए, सोचिए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। अतिशयोक्ति लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कौन सी अतिशयोक्ति सही लिखा हुआ है, कौन सा सही लिखा हुआ है बताइए, सोचिए क्या आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा अतिशयोक्ति। अतिशयोक्ति कौन सा सही है आपका, ए नंबर का सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से इसमें भी शुद्ध शब्द बताना है। शुद्ध शब्द लेकर आया हूँ तो शुद्ध शब्द। आजीविका बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, सोचिए आजीविका कौन सा सही लिखा हुआ है, बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आजीविका। देख लीजिए आजीविका आपका कौन सा सही लिखा हुआ है, ए नंबर का। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, सोचिए बताइए लोग इसमें कौन सा सही लिखा हुआ है। डिप्रेशन में बहुत सारे स्टूडेंट चले जाते हैं और ये जो महीना है ना मार्च का, मन नहीं लगता है इस महीने में, सबका, सबके साथ होता है, ये मत सोचिए। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा चतुर्मुखी। क्या हो जाएगा? चतुर्मुखी। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही है, इसमें कौन सा सही है। प्राकथन है, प्राकथन सब में है, लेकिन आपको पकड़ना है दोस्तों सही कौन सा है। आज धूप निकला हुआ है दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मौसम बहुत गड़बड़ी हुई थी और आपको पता है कि राजस्थान में, चंडीगढ़ में, दिल्ली, दिल्ली एनसीआर के आसपास भूकंप भी आया था रात को ग्यारह बजे के आसपास, ग्यारह बजकर समथिंग मिनट पर। आज तक न्यूज़ पर आपने देखा होगा तो दिखा रहा था वहाँ पर। तो धूप निकला है, अभी थोड़ा मौसम ठीक है। किसानों, किसान की स्थिति बहुत खराब हो चुकी है क्योंकि फसल बर्बाद हुए हैं। बताइए इसमें से क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हो जाएगा प्राकथन। देखिए पढ़ाई के साथ साथ दोस्तों एक बाहरी दुनिया भी होती है। एजुकेशन का वास्तविक मतलब होता है कि हर स्थिति में एक दूसरे को देखना, बातों को समझना। कुछ ज्ञान किताबों से नहीं मिलती है, कुछ ज्ञान बाहरी दुनिया से भी मिलती है। मैं बार बार बोलता हूँ आप लोगों को। चलिए इसमें बताइए कौन सा सही है, क्या राइट आंसर होगा। सोचिए लोग, बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा साधुवाद। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द इसमें बताना है। कौतूहल लिखा है, लेकिन आपको इसमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। पकड़िए, सोचिए क्या राइट आंसर होगा। पकड़िए, सोचिए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। बताइए क्या राइट आंसर होगा। बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा, क्या राइट आंसर होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा कौतूहल। क्या हो जाएगा? कौतूहल, सी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताना है शुद्ध शब्द कौन है। कौन शुद्ध शब्द है? ऑप्शन है केंद्रीयकरण लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कौन सा सही है। बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, कौन सा केंद्रीयकरण सही लिखा हुआ है।
बताइए कौन सा केंद्रीयकरण सही लिखा हुआ है, पकड़िए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीयकरण, केंद्रीकरण, केंद्रीकरण बी में सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है इसमें कौन सही लिखा हुआ है? चरमोत्कर्ष सब में लिखा है, लेकिन आपको पकड़ना है कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। पकड़िए, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या आंसर होना चाहिए। राइट आंसर ए हो जाएगा, चरमोत्कर्ष में ए नंबर वाला ऑप्शन सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ, प्रतिस्पर्धा लिखा हुआ है। आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में प्रतिस्पर्धा जो है वो सही लिखा हुआ है। सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या हो जाएगा राइट आंसर? राइट आंसर हो जाएगा प्रतिस्पर्धा, यानी ए नंबर में जो लिखा हुआ है दोस्तों बिल्कुल सही है। जिन दोस्तों ने कमेंट किया है प्रतिस्पर्धा, उनका बिल्कुल सही है, ठीक ना। नहीं, ए नंबर का नहीं, प्रतिस्पर्धा आपका बी नंबर का सही है, बी नंबर का ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सही है। परिलक्षित लिखा है, लेकिन आपको पकड़ना है कौन से ऑप्शन का परिलक्षित सही है। पकड़िए दोस्तों, कौन से ऑप्शन का सही है, सोचिए, दिमाग लड़ाइए। राइट आंसर क्या हो जाएगा? परिलक्षित। देखिए परिलक्षित किसमें सही लिखा हुआ है, तो बी नंबर में सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? जीवन पर्यंत लिखा हुआ है सब में, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। पकड़िए, सोचिए क्या हो जाएगा इसमें से, क्या राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों आप लोगों के मुताबिक? आप लोगों के मुताबिक, मेरे मुताबिक हो जाएगा जीवन प्रयत्न। क्या हो जाएगा? B number right answer. अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? ऑप्शन है दैदीयमान लिखा हुआ है। अब आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। सोचिए, दिमाग लड़ाइए, बताइए दोस्तों क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसमें से राइट आंसर हो जाएगा दैदीय दैदीय मेयमान हो जाएगा, ठीक ना, दैदीय पियमान हो जाएगा। तो आपका राइट आंसर यही हो जाएगा, ठीक है, देख लीजिए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द बताना है। बताइए इसमें कौन है सही, इसमें कौन सा सही लिखा हुआ है? पकड़िए, सोचिए क्या राइट आंसर होगा, बताइए दोस्तों।
क्या राइट आंसर होगा बताइए। राइट आंसर हो जाएगा तिलांजलि। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तिलांजलि। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है निम्न में से वर्तनी इसमें शुद्ध शब्द कौन बताइए। आशीर्वाद शब्द में लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में आशीर्वाद लिखा हुआ है। सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों बताइए, क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा आशीर्वाद। क्या हो जाएगा? आशीर्वाद। कौन सा? ए नंबर का ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है निम्न में से इसमें बताइए कौन सा सही है। तेजस्विता लिखा हुआ है सब में, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। जवाब दीजिए, क्या राइट आंसर होगा? सोचिए लोग, क्या राइट आंसर होगा बताइए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा तेजस्विता, यानी ए ऑप्शन सही है। जिन दोस्तों ने कमेंट किया है तेजस्विता, उनका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सही है। उज्जवल लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में उज्जवल सही लिखा हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा हुआ है, बहुत बार, तीन चार स्टेटों में क्वेश्चन आया है सिविल कोर्ट में, बहुत इंपॉर्टेंट है। बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा उज्जवल। क्या हो जाएगा? उज्जवल। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? देख लीजिए, उज्जवल सी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, बताइए क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसमें कौन सही लिखा हुआ है? पकड़िए, इसमें कौन सही लिखा हुआ है? सोचिए, इसमें कौन सा सही लिखा हुआ है, इसमें कौन सा सही लिखा हुआ है दोस्तों। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा दुर्वस्था। दुर्वस्था कौन सा दुर्वस्था, यानी ए नंबर का सही लिखा हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है। इसमें कौन सा सही लिखा हुआ ऑप्शन है यथोचित। आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। जल्दी पकड़िए दोस्तों, पकड़ने का मतलब क्वेश्चन पकड़िए, आप कुछ और मत समझ लीजिएगा। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा, क्या होना चाहिए आप लोगों के मुताबिक। स्टूडेंट लाइफ में बहुत सारे चीज़ों पर उतार चढ़ाव होता रहता है, और इसी चीज़ों के बावजूद जो स्टूडेंट अपने आप को बचा लिया, उतार चढ़ाव होने के बाद भी अपने आप को संभाल लिया, वही अपने मंजिल पर पहुंचता है। जो लड़खड़ा गया वो वहीं पर वहीं रह जाएगा। स्टूडेंट लाइफ जो होता है वो कछुए के भांति होता है।
चलिए बताइए इसमें से क्या राइट आंसर होगा। इसमें हो जाएगा यथोचित। अगला प्रश्न देखिए, इसमें क्या होगा, इसमें कौन सही लिखा हुआ है बताइए। इसमें कौन सही लिखा हुआ है, कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है, पकड़िए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। इसमें कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है, सोचिए कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है, बताइए। इसमें कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है, इसमें हो जाएगा कार्यान्वयन हो जाएगा। इसमें ये आपका सही लिखा हुआ है। ऑप्शन में देख लीजिए कौन सा सही लिखा हुआ है, ऑप्शन के मुताबिक क्या होना चाहिए, तो बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसमें बताइए कौन सा सही लिखा है। पुन सब में लिखा हुआ है, किसी में पुनर्जागरण किसी में पुनर्जागरण, आपको पकड़ना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। बताइए कौन सा ऑप्शन सही है दोस्तों, सोचिए दिमाग लड़ाइए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा पुनर्जागरण। पुनर्जागरण कौन सा पुनर्जागरण, यानी आपका डी नंबर का सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है इसमें कौन सही लिखा हुआ है, अवश्य अस, क्या लिखा है, अवश्यम भावी, सब में लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कि किस कौन से ऑप्शन में ये सही लिखा हुआ है। चलिए बताइए, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर का ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ठीक ना, कोई दिक्कत। देखिए ए नंबर और बी नंबर ऑप्शन, इसमें आकार का अंतर है, तो आकार पर नहीं, यही माइनर माइनर गलतियां एग्जाम में बचाना है आप लोगों को। चलिए अगला प्रश्न देखिए, इसमें कौन सही है, एकांतिक लिखा हुआ है, लेकिन आपको पकड़ना है कि कौन से ऑप्शन में सही लिखा हुआ है। बताइए दोस्तों क्या राइट आंसर होगा, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा एकांतिक। कौन सा एकांतिक, यानी आपका हो जाएगा बी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न, इसमें कौन सही लिखा हुआ है, पकड़िए, बताइए कौन सा ऑप्शन सही लिखा हुआ है, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या राइट आंसर होगा दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा संगृहित हो जाएगा। क्या हो जाएगा, संगृहित। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, इसमें कौन सा सही लिखा हुआ है, पकड़िए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों, सोचिए, दिमाग लड़ाइए दोस्तों। राइट आंसर हो जाएगा निष्कपट। क्या हो जाएगा, निष्कपट। कौन सा हो जाएगा, ए नंबर का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, कौन से ऑप्शन में शुद्ध शब्द है, सोचिए।
क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा पुनर्विचार, आपका सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, उसके बाद है इसमें कौन सही लिखा हुआ है, बताइए इसमें कौन सही लिखा हुआ है दोस्तों? इसमें कौन सही लिखा हुआ है? peon में पैंतीस के हिंदी है तो हिंदी अब पैंतीस हो गया। चलिए आगे भी कुछ क्वेश्चन है और देख लेते हैं जो इम्पोर्टेंट है। बताइए इसमें क्या राइट आंसर होगा? इसमें हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका? मुमुर्ष, क्या हो जाएगा? मुमुर्ष हो जाएगा, मुमुर्ष, ठीक ना, राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सही लिखा हुआ है। सुषमाना सब में लिखा है लेकिन पकड़ना है कि कौन सा ऑप्शन सही है। बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा सुषमाना, यानी आपका ये नंबर का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक ना। अगला प्रश्न देखिए, इसमें कौन सही लिखा हुआ है? इसमें कौन सही लिखा हुआ है? सोचिए, जवाब दीजिए। इसमें कौन सही लिखा हुआ है बताइए। राइट आंसर हो जाएगा प्रत्यावर्तन। क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? प्रत्यावर्तन, बी नंबर ऑप्शन आपका सही है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें कौन सही लिखा हुआ है बताइए, कौन सा ऑप्शन सही है? सोचिए, दिमाग लड़ाइए, बताइए लोग क्या राइट आंसर होगा बताइए। सेशन हम ज़्यादा इसलिए नहीं करवा रहे हैं ताकि बोर ना हो। ये जो मौसम है दोस्तों बोर होने वाला है, इसलिए कम पढ़े लेकिन ठीक ठाक पढ़े। बताइए क्या राइट आंसर होगा? रासायनिक आपका सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, बताइए दोस्तों कौन सा सही लिखा हुआ है। मायूस मत होइए, जवाब दीजिए। गलत हो रहा है तो अच्छी बात है, गलती होने पर ही सही होता है। अब एक ही बार सोचिएगा कि सही हो जाए तो ये भी पॉसिबल नहीं है, धीरे धीरे किसी भी चीज़ की शुरुआत होती है। क्या राइट आंसर होगा दोस्तों बताइए? तो राइट आंसर हो जाएगा आवश्यकता। अगला प्रश्न वो सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें कौन शुद्ध लिखा हुआ है बताइए। पूजनीय कौन सा शुद्ध लिखा हुआ है पकड़िए, क्या राइट आंसर होगा? पूछा हुआ है, प्रीवियस ईयर का है। बताइए दोस्तों क्या राइट आंसर होगा इसमें से, क्या राइट आंसर होगा? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा पूजनीय। अब देखिए यहाँ पर जो इसके मुताबिक जो आयोग ने आंसर दिया है तो ये मत आप मानिए। पूजनीय देखिए इसमें आपका हो जाएगा पूज्यनीय आपका बी नंबर उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि ये सिर्फ लिख दिया पूजनीय, शुद्ध शब्द पूछा है तो इसमें शुद्ध शब्द गूगल पर भी मैंने सर्च मारा है ये क्वेश्चन, तो बी ही आपका दिखा रहा है, तो इसको नहीं मारना है, अपने से भी सुधार करना है। कुछ कुछ क्वेश्चन गलती भी होता है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, कुछ आंसर गलत होते हैं, क्वेश्चन नहीं, ठीक ना। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन है? कौन शुद्ध शब्द है बताइए, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों? इसमें से क्या राइट आंसर होना चाहिए? क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका प्राप्ति। प्राप्ति कौन सा, यानी डी नंबर का सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें कौन सही लिखा हुआ है बताइए, कौन सा ऑप्शन इसमें सही लिखा हुआ है? दृढ़ संकल्प बनाकर तैयारी कीजिए कि you can do it anything whatever, जो भी आप चाहते हैं आपको मिलेगा, बशर्ते कि पेशेंस होना चाहिए। कंपटीशन वास्ट है, रोने से धोने से और जल्दीबाजी में चीज़ जो किया जाता है वो बहुत उसका परिणाम बुरा होता है, इसलिए कोई भी काम करने से पहले एक बार सोचे शांति से, ठीक ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पदांश, सी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, सोचिए बताइए कौन सा शुद्ध शब्द है इसमें। डी नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, इसमें कौन सा शुद्ध शब्द लिखा हुआ है बताइए, सोचिए, दिमाग लड़ाइए, जवाब दीजिए सभी लोग। घबराना नहीं है, गलत हो रहा है तो होने दीजिए, पेशेंस रखिए और मेहनत कीजिए। टॉपिक वाइज हम करा रहे हैं, चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव करवा रहे हैं, तो सभी लोग जुड़ेंगे। बताइए क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा सर्वस्व। क्या हो जाएगा? सर्वस्व। अगला प्रश्न देखिए, आज का हमारा आखिरी सवाल, इसमें बताइए कौन सा सही लिखा हुआ है, कौन सा सही लिखा हुआ है, सोचिए और बताइए। अंत भला तो सब भला, क्या राइट आंसर होगा? देखिए दोस्तों, आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने छः महीने से पढ़ाई नहीं किया, तो भूल जाइए। एग्जाम समय में पंद्रह से बीस दिन का जो पढ़ाई होता है वो छः महीने के बराबर होता है, इसलिए उन सब चीज़ों को भूलकर अच्छा से तैयारी कीजिए। स्टैंड BPSC पर जुड़िए। स्पेशल अगर आप बिहार सिविल कोर्ट का फॉर्म भरे हैं तो स्पेशल आपको मेरे जितना कोई वीडियो यूट्यूब पर नहीं मिलेगा, सिर्फ बिहार सिविल कोर्ट का, ठीक ना। तो स्टैंड BPSC को फॉलो कर कर सारा वीडियो आप देख लीजिएगा। तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास वीडियो होगा टोटल, उसमें से तीन सौ वीडियो स्पेशल सिर्फ बिहार सिविल कोर्ट का है। अब इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना हेल्प मिलने वाला है आपको, ठीक ना दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी हो जाए, उपयुक्त, उपयुक्त नहीं, सभी नहीं, जो ऑप्शन है उसके मुताबिक आपका उपयुक्त हो जाएगा राइट आंसर। उम्मीद करते हैं सेशन आप लोग को अच्छा लगा होगा।
अच्छा लगा होगा तो अपना सुझाव देंगे, दोस्तों के पास शेयर करेंगे। अगर कोई आपके पास ग्रुप है, ग्रुप में शेयर करने से आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही सेशन के लिए आप स्टैंड BPSC को फॉलो करेंगे, रोज़ जुड़ेंगे शाम को पाँच बजे लाइव आकर मैं बताता हूँ ऑब्जेक्टिव चैप्टर वाइज बताता हूँ, और जितने होंगे उतने हम करवा देंगे। एग्ज़ाम तक आपको सोचना नहीं पड़ेगा। एग्ज़ाम का भी वीडियो मैं बनाता रहता हूँ। अगर लगता है कुछ स्टूडेंट, जैसे लगभग मान लीजिए कि अगर डेढ़ सौ, एक सौ पचास स्टूडेंट का मान लीजिए कि हमारे पास मैसेज आ गया या मेल करते हैं वो लोग, तो मैं वीडियो बना देता हूँ। तो मैं अपने मन से वीडियो कोई नहीं बनाता हूँ, आप लोगों के चाहने के मुताबिक ही वीडियो बनाता हूँ। जब भी मेरे पास 150 प्लस मेल आ जाते हैं, मुझे वीडियो बनाता, बनाना पड़ता है, क्योंकि मैं 150 लोगों का मैसेज पढ़ने में थोड़ा सा मुझे तकलीफ़ होती है, इसलिए मैं वीडियो बनाकर सभी लोगों को एक ही बार रिप्लाई दे देता हूँ। वीडियो के ज़रिए सभी को इन्फॉर्मेशन मिल जाता है। ठीक ना दोस्तों? तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और फिर मिलेंगे कल हम लोग इसी समय पर। टेक केयर, बाय बाय, और अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करें, स्वस्थ रहे, और सबसे इम्पोर्टेंट बात, इस दुनिया में सबसे अगर कोई बड़ा भगवान है आपके लिए तो आपके माता पिता हैं, उनका रिस्पेक्ट ज़रूर करें, उनसे ऊंची आवाज़ में बातें ना करें। ठीक है दोस्तों, take care, bye bye once again.